देश में corona के बढ़ते मामलों ने एक बार फिर चिंता बढ़ा दी है। रोजाना 10,000 के पार केस दर्ज किए जा रहे हैं। ऐसे में आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर मणिंद्र अग्रवाल का मैथमेटिकल मॉडल एक्टिव हो गया है। इस मॉडल के आधार पर पूर्व में जारी की गई चेतावनी देश में सबसे सटीक साबित हुई थी। मगर इस मैथमेटिकल मॉडल को कोविड केस का सही हिसाब लगाने के लिए कम से कम रोजाना 10,000 केस की संख्या चाहिए। प्रोफेसर अग्रवाल का कहना है कि मई महीने के मध्य में कोविड का पीक देखने को मिल सकता है। इस दौरान रोजाना 50 से 60 हजार केस आने की उम्मीद है। अचानक से कोविड केस की बढ़ती संख्या की दो वजह हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें। अब आगे देखिए। यही कारण है कि बढ़ोतरी देखी जा रही है। पहली वजह है लोगों के अंदर नेचुरल इम्यूनिटी कम हो रही है। इन्फेक्शन होता है तो वायरस से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता आ जाती है। 5% लोगों में वायरस से लड़ने की क्षमता कम हो गई है। दूसरी वजह कोविड-19 नए वेरिएंट हैं जो कि पहले के वेरिएंट से ज्यादा तेजी से फैलता है। यही कारण है कि corona के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। प्रोफेसर अग्रवाल का कहना है कि देश में 90% से ऊपर और उत्तर प्रदेश में 95% लोगों में नेचुरल इम्यूनिटी है। 50,000 के आसपास केस आएंगे, जो कि भारत जैसे देश के लिए बड़ी बात नहीं है। साथ ही साथ जो संक्रमण हो रहा है वो बहुत खतरनाक स्तर का नहीं है। खांसी जुकाम से लोगों को घर पर ही आराम मिल जा रहा है। ऐसे में कोविड-19 को एक रेगुलर फ्लू के जैसे मानना चाहिए। कोरोना वायरस और कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।